नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रृंगार और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि car coolant क्या होता है और car coolant कैसे काम करता है। चलिए जानते हैं इसके बारे में, लेकिन इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार के वीडियो हम आपको देते रहें। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि ये क्या होता है, car coolant क्या होता है। तो ये एक प्रकार का मिश्रण होता है या मिक्सचर आप कह सकते हैं, जो कि ethylene glycol, एडिटिव और पानी को मिलाकर बनाया जाता है। ये जो मिश्रण होता है इसलिए तैयार किया जाता है ताकि आपकी गाड़ी को कूल रखा जा सके, आपके इंजन को कूल रखा जा सके। तो बात करते हैं इसके बारे में। तो एक्चुअली इसका काम क्या होता है कि ये इंजन को ठंडा रखता है और कुछ पार्ट्स को जो है लुब्रिकेशन भी प्रोवाइड करता है ताकि वो भी चीज़ें अच्छे से चलती रहें, जैसे गैस्केट हो गया या फिर वाटर पंप हो गया, इन सबको लुब्रिकेटेड भी रखता है ताकि वो भी अच्छे से काम करती रहे। ये जान लेते हैं सबसे पहले कि कहाँ यूज़ किया जाता है और कैसे काम करता है। तो हम बात कर रहे हैं कार के radiator में यूज़ होने वाले car coolant की। तो काम कैसे करता है इसको जान लेते हैं। इसके लिए थोड़ा सा बेसिक नॉलेज आपको इंजन के बारे में होना चाहिए। देखिए हमारे इंजन में जो है, अगर आपके पास कोई कार है या बाइक है तो उसमें बाइक्स में ज़्यादातर सिंगल जो है piston, single piston single drum वाले इंजन होते हैं, या फिर कार्स में देखिए फोर फोर पिस्टन वाले भी हो जाते हैं, सिक्स पिस्टन वाला भी हो जाते हैं। तो एक्चुअली coolant का काम क्या होता है कि जब भी पावर स्ट्रोक बन रहा है तो आप देखिए वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है। जब भी air fuel mixture piston drum में पहुंचता है, फिर वहाँ पर बर्निंग होती है, तो जो विस्फोट वहाँ पर हो रहा है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर इसका बढ़ जाता है। उस टेम्परेचर की वजह से इंजन में काफ़ी गर्माहट पैदा होती है। अगर ये coolant यूज़ ना किया जाए, इसे ठंडा ना किया जाए, इंजन को ठंडा ना किया जाए, तो फिर प्रॉब्लम्स आपको हो सकती है कि इंजन ओवर हीट होने की वजह से काम करना बंद कर सकता है, कुछ डिफॉर्मेशन हो सकते हैं। इसलिए car coolant का यूज़ किया जाता है। अब कैसे काम करता है कि जब भी ये बन रहा है, जैसे इंजन आप स्टार्ट करते हैं तो इंजन स्टार्टिंग के साथ ही एक वाटर पंप भी शुरू होता है। देखिए पहले तो ये जानते हैं कि क्या-क्या कंपोनेंट्स इसमें होते हैं। इसमें होगा एक कूलेंट रिजर्वायर, एक काम करता है radiator, एक होता है थर्मोस्टेट, एक हीटर भी काम करता है इसमें, और इसके साथ ही एक वाटर पंप। जैसे ही आपने इंजन को स्टार्ट किया तो वाटर पंप भी शुरू हो जाता है, जो कि रिजर्वायर से radiator से लेकर के radiator से coolant को लेकर के प्रोवाइड कराएगा इंजन में। इंजन में अब कहाँ पर जाएगा coolant, इसके बारे में बात करते हैं। जो पिस्टन ड्रम होते हैं उनमें ना एक पैकेज बना हुआ होता है उनके अराउंड में, जहां पर coolant को भेजा जा सके ठंडा करने के लिए। तो जो वाटर पंप होता है इन्हें उन पैकेजेस तक पहुंचाएगा जहां पर ये उसको ठंडा करेंगे, पिस्टन को ठंडा करेंगे। सो एक्चुअली ठंडा कैसे करना है कि देखिए coolant तो खुद ही ठंडा है, अब क्या करेगा ये हीट को गेन करेगा, जो भी हीट प्रोड्यूस हो रही है, जो जितनी तो आ, काम में इंजन ने ले ली वो तो ले ली, बाकी जो हीट बच रही है जो कि बाहर आउटर सरफेस पे जाएगी और उसकी वजह से इंजन को प्रॉब्लम होगी, उस हीट को ये coolant गेन कर लेता है ताकि वहाँ पर जो एटमॉस्फेयर है वो वहाँ पर जो हालात है वो थोड़े ठंडे हो जाए। ऐसे करके इसे घूमता रहता है वहाँ पर इंजन के इर्द गिर्द। सो एक सर्टेन टेम्परेचर तक इसे पहुंचना होता है, तब तक जो थर्मोस्टेट है, इसके बाद लगा होता है थर्मोस्टेट जो कि लॉक होता है। अब थर्मोस्टेट जो है इसे तब तक बाहर नहीं निकलने देता है जब तक कि इंजन का टेम्परेचर और जो टेम्परेचर है हमारे coolant का वो बराबर ना हो जाए या फिर coolant एक सर्टेन टेम्परेचर तक ना पहुंच जाए, क्योंकि जो इंजन है उसका टेम्परेचर लगभग 200 से 250 डिग्री सेल्सियस पर हो जाता है उस समय पे। तो इसको ठंडा करना ज़रूरी होता है। अगर आपने coolant भेज दिया वहाँ से वो ठंडा होकर के बाहर निकल जाता है लगभग 20 से 30 डिग्री सेल्सियस पर, तो उसका उतना ज़्यादा यूज़ नहीं हो पाएगा। इसलिए उस coolant को इतने समय तक क्यों लग काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ से उठा सके, ढाई सौ से जो ढाई सौ डिग्री सेल्सियस जो बना रहा है इंजन उससे काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर निकाल सके, काफ़ी ज़्यादा तापमान को अब्जॉर्ब करके बाहर कर सके। वो coolant जब इस लिमिट तक पहुंच जाता है तो थर्मोस्टेट का काम होता है कि अब इस गर्म वाले coolant को बाहर निकाला जाए। तो थर्मोस्टेट कैसे काम करेगा? थर्मोस्टेट में सिंपल एक वैक्स का सिस्टम होता है कि वहाँ पर कुछ वैक्स लगा हुआ होगा, जब ये टेम्परेचर सर्टेन पे पहुंच जाएगा तो उस टेम्परेचर की वजह से वैक्स पिघल जाएगा और जो नॉब है वो दब जाता है थर्मोस्टेट का, और फिर इसको बाहर निकलने के लिए रास्ता मिल जाता है हमारे गर्म coolant को। अब इस coolant को अगर आपने कार के अंदर पैसेंजर एरिया में हीटर चालू रखा है तो ये coolant में काफ़ी ज़्यादा हीट होती है, तो अगर आपको हीट की ज़रूरत है तो ये हीटर की तरफ पहुंचा दिया जाता है थर्मोस्टेट के पास से। थर्मोस्टेट के पास से इसे हीटर में पहुंचा दिया जाता है, जहां पर जो हीट है उसको आप हीटर में यूज़ कर सकते हैं। अगर हीटर चालू नहीं है तो ये डायरेक्टली फिर जाता है रेडिएटर्स में। अब ये जाता है जब रेडिएटर्स में, तो radiator में क्या होती है कि छोटे-छोटे पाइप्स, अपने जैसे फ्रिज के पीछे में आपने देखा होगा कि एक छोटी सी ऐसी पतली पाइप्स है जो ऐसे सर्पिलाकार तरीके से नीचे जाती होती है, उसी प्रकार radiator भी काम करता है। Radiator में भी पतले पाइप्स होते हैं जो जालीनुमा आकृति आप गाड़ी के सामने से देख पाते हैं, गाड़ी के सामने वाले एरिया में, किसी भी ट्रक में, बस में या फिर कार में भी आप देख पाते हैं। वो एक्चुअली होता है radiator. इनमें छोटी-छोटी पाइप्स होती है जिसमें गर्म coolant को डाल दिया जाता है। अब गर्म coolant क्या होता है कि जब इसमें जाता है तो इस प्रकार से ट्रेवल करता है। वहां पर जो सामने से आने वाली एयर होती है, गाड़ी के सामने से जो एटमॉस्फेयर से जो गाड़ी से टकरा रही है, उस एयर की वजह से coolant वापस वहां पर अपनी हीट को लॉस करता है और वापस से अपने ठंडे स्तर पर जब तक नीचे पहुंचता है तब तक वो ठंडा हो चुका होता है। दूसरी चीज, radiator के पीछे जो फैन होता है उसको वहां पर इसलिए लगाया जाता है ताकि आने वाली जो एयर है उसको अच्छे से पास कर सके, ताकि और ज्यादा एयर उसमें आ सके। दूसरी बात, जो जो पाइपलाइन बनाई गई है इसके ट्रैवल के लिए, coolant के ट्रैवल के लिए radiator में, उसको थोड़ा सा फिन के आकार का बनाया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एटमॉस्फेयर पे वो एटमॉस्फेयर से वो कांटेक्ट में रहे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो हीट डिसिपेट कर सके, एटमॉस्फेयर में निकाल सके। जो हवा आ रही है उसको गर्म करके वो पीछे धकेलता रहता है और coolant धीरे धीरे वापस से ठंडा हो जाता है। ठंडा होने के बाद वापस से इसका काम होता है कि जो पंप है, वाटर पंप, इसको वापस से इंजन के अंदर धकेल देता है और इंजन के अंदर फिर से ये हीट गेन करता है। हीट गेन करने के बाद उतनी हीट जब बन जाती है कि थर्मोस्टेट को पास पार पास कर सके या पार कर सके, तो उसको फिर से पार करता है, फिर से वापस या तो हीटर में काम आ जाता है या तो फिर इस गर्म coolant को हम फिर से वापस से डाल देते हैं radiator में और फिर से ये ठंडा हो जाता है। तो इस प्रकार से coolant काम करता है। तो आपने सोचा होगा कि जब हमें ठंडे करने के लिए ही काम करना है तो पानी डायरेक्टली क्यों नहीं यूज़ कर लेते? तो देखिए, coolant इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि इसका जो है बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी वाटर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा भी होता है और ये काफ़ी मिनिमम टेम्परेचर पर लिक्विड अवस्था में रहता है। अगर आप यहाँ पर पानी यूज़ कर लेते हैं तो पानी जो है काफ़ी जल्दी बॉईल हो जाएगा, उसके वजह से वो जितनी हीट ले रहा है उतनी निकाल नहीं पाएगा और इंजन को काफ़ी समस्या हो सकती है। इसलिए कूलेंट का यूज़ किया जाता है, गाढ़ा होता है और ज़्यादा से ज़्यादा हीट निकाल निकाल सकता है इंजन से बाहर। तो अब बात करते हैं कि इसे चेंज कब करना है। देखिए, चेंज करने के लिए आप कभी भी देखेंगे रिजर्वायर, कूलेंट रिजर्वायर आपको गाड़ी के बोनेट के पास, बोनेट का जब भी आप खोलते हैं तो इंजन के पास में एक रिजर्वायर दिखता है जिसमें कुछ लिक्विड भरा हुआ होता है, ग्रीन कलर का, ऑरेंज कलर का। तो वो एक्चुअली होता है radiator का कूलेंट। उसको आप ढक्कन को खोलकर भी चेक कर सकते हैं, उसमें स्तर दिए हुए थे कि इतना कूलेंट लगभग रहना चाहिए, या फिर आप जो इसकी लिमिट होती है वो लगभग होती है तीस से चालीस हज़ार किलोमीटर। तो तीस से चालीस हज़ार किलोमीटर जब आप चला लेते हैं गाड़ी को तो एक बार आप चेक करा सकते हैं वापस से सर्विस सेंटर पर जब आप जाते हैं तो वो भी एक बार चेक करते हैं कि आपकी गाड़ी इतनी चल चुकी है तो उसके हिसाब से कूलेंट कितना होगा। इसके अलावा एक तरीका ये भी होता है कि आप अपने टेम्परेचर गॉज को लगातार ध्यान देते रहें। अगर ये जितना नॉर्मली होता है कि टेम्परेचर गॉज जो हमारे एमआईडी पर दिखता है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर दिखता होता है, अगर वहाँ पर आपने देखा कि नॉर्मली जितना ये टेम्परेचर गॉज रहता है उससे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहा है हर समय के लिए, तो आपको वो चेक कराना होगा कि कहीं लीक तो नहीं हो गया। हो सकता है कि लीक हो गया हो। लीक होने के लिए अगर लीक होता है तो इसे आप एक तरीके से और चेक कर सकते हैं कि आप गाड़ी के नीचे देख लीजिए, अगर ग्रीन कलर का या ऑरेंज कलर का कोई फ्लूइड आपको पड़ा मिलता है, इसका मतलब है कि लीक हो रहा है, तो वहां पर भी आपको चेंज कराना हो सकता है। तो ये थी दोस्तों कार कूलेंट के बारे में कुछ जानकारियाँ। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आगे भी इस प्रकार की जानकारियाँ चाहिए तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको आगे प्रोवाइड कर सकें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।